हेलो फ्रेंग्स स्वागत है आप सबी लोगों का नहा भटेंट फैमिली लॉक्स में आज का ब्लॉग बहुत ही स्पेशल है आज का ब्लॉग ना ही तक कोई कोकिंग ब्लॉग है और ना ही कोई ट्रेवल ब्लॉग है आज का व्लॉग है Souvenir Special इस व्लॉग में आपको अपनी जो भी मेरे पास Souvenir Collection है वो मैं आपके साथ Share करूँगी तो मैं आपको बता दूँ कि मुझे Souvenir Collect करने का बहुत शौक है मैं अराउंड तो तीन कंट्री ही गूमी हूँ पर मेरे हस्बन 22-25 कंट्री जा चुकी है और वो जबी भी वहाँ जाते थे तो मुझे पूछते थे कि तुमारे लिए वहाँ से क्या लेकर आना है तो मैं उनको वही बोहती थी कि उस कंट्री का जो भी Special चीज है Souvenir जो भी है वह आप मेरे लिए वहाँ से लेकर आना मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ तो चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंग्स मैं अभी अपने सोकेस के पास खड़ी हुई हूँ तो जैसे कि आप लोग देख रहे होगे कि काफी सारी चीजें हैं तो आपको सारी चीज़ों नहीं दिखा सकती ही किए अपना चैनीज कलेक्षन दिखाती हूँ तो अपना आप लोग यह देख रहे हूंगे यह मेरा चैना का कलेक्षन है आप देख सकते हैं ये तीनों एक साथ इन तीनों का सेट है अर इस साइड में बहुत है ये भी पॉट है, पॉट मेरेपाब बहुत सारे है पर जो मेरे फैवरिट है वो मैं आपको दिखा रही हूँ और मेरे शब से फैवरिट है, वो है ये Chinese बेबी आप देख सकते हैं, जो बेबी होता है उसकी चार initial stages है तो यह first है जब बेबी बहुत छोटा होता है और आपको मैं बता दूँ कि वहां के जो बच्चे होते हैं जब वो छोटे होते हैं तो उनका इसी तरीकी का hairstyle होता है बस आगे से थोड़े से बाल रखते हैं और पीछे का बिल्कुल भी बाल न प्रश्चेज है और यह बेबी इसमें अपने पाउं को अपने हातों से पकड़ने की कोशिश कर रहा है तो आप लोग देख सकते हैं और यह जो बने होए है यह सिरमिक के बने होए है यह यह भी चाइना का ही collection है यह फोर सीजन पेंटिंग है यह जो पेंटिंग है सिल्क थ स्प्रिंग, आटम, एंड विंटर और यह उसी स्रीज में लगी हुए है यह मेरा चाइना का collection है जैसे कि आप देख रहे हैं यह सिरमिक में बना हुआ है और आप इसमें बैड भी सकते हैं जैसे कि हम इंडिया में मुड़ा बोलते हैं यह वही मुड़ा टाइप में है और आप इसमें बैड भी सकते हैं और यह सिरमिक का बना हुआ है तो फ्रेंट्स चाइना के बाद में आप लिंगों से अपना मौरिश का सोब यह कलेक्शन शेर करना चाहते हूं तो यह जो आप देख रहे हैं उपर यह दो बर्ड सखी हुए है यह वहां की फेमस बर्ड हुआ अभी भी यह वहां पर फेमस ही है पर इनकी अपर जाती है जो है वह वह बलब तो चुकी है और मैं आपको बता दू कि मौरिश एक टूरिस्ट डेशन प्लेस है वह काफी लोग गूमने आते हैं और वह अपने बीचेस के लिए फेमस है वहां के लोग बीचेस पे ही अच्छा लगता है वह यह बखा चांटे है । नथी को मिश शोचा लगता है वह यह है यह बना हुआ हुआ है। इसका जो outer portion है वो coconut का बना हुआ है So friends आप लोग देख रहे हैं है यह Paris का Eiffel Tower है यह one of the seven wonders में गिना जाता है और इसे देखने के लिए लोग दूर दूर से Paris जाते हैं So friends यह Eiffel Tower का में पास एक और collection है यह knife के shape में आप देख सकते हैं कि मैं इसको अलग कर सकती हूँ और मैं इसको जब open करूंगी तो इसके अंदर से यह knife सा निकलता है यह भी Paris का Eiffel Tower है और यह इस तरह के से होता है So friends यह मेरे पास London का souvenir है यह Big Ben London है आप लोग देख सकते हैं और यह जो बना हुआ है यह crystal बना हुआ है और इसके जो side में जो design है यह metal से बना हुआ है और friends यह Malaysia का twin tower है और यह Laos PDR का collection है जो आप यह statue देख रहे हैं यह silver के बने हुए है और यह अफरीका का souvenir है आप लोग देख सकते हैं कि यह वहां का जो आदिवसी प्रजाती है उनका traditional dress है और यह wood में बना हुआ है और friends जो यह देख रहे हैं यह famous भुटान की k5 scotch whisky है और यह भी हमने एक souvenir के तरह रखी हुई है और friends यह कर्गिस्तान का souvenir है इसमें lady और जो यह man है इसमें जो woman और man है उन्होंने वहां का traditional dress पैना हुआ है और यह भी wooden में ही बना हुआ है और friends जो आपे देख रहे हैं यह fridge magnet है और as a souvenir जापान से लाए है मेरी husband और इसमें जो यह picture बनी हुई है यह जापान की famous mount fuji की है वहां की लोग इसकी पूजा भी करते है तो आज मैं आप लोग के साथ वो भी शेयर करूंगी तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया है कि मुझे souvenir के अलावा currencies का भी शौक है यह different country की different currencies है जो मैं आपको country के साथ साथ बताते जाओंगी सबसे पहले चाइना है यह yuan है और यह 20 yuan है यह Hong Kong dollars है यह 100 Hong Kong dollars है यह Thailand की currency भाट है यह 20 भाट है और यह Philippines की currency पीसो है यह 20 पीसो है उसके बाद यह euro की currency 100 euro है उसके बाद यह US की currency 100 dollars है उसके बाद मादेश की currency 5 रुफया है उसके बाद यह किर्गिस्तान की currency सोम है यह 20 सोम है यह Mauritian 5 रुपीस है और यह UK का pound तो मैं अपनों को बता दू कि अभी यहां से तो मैं कुछ खास नहीं ले पाई हूँ क्योंकि जब से हम लोग यहां पर आये है तब से लॉक्डाउन ही है तो बच्चे भी छोटे हैं तो अभी इतना हम लोग किसी शौप अगरे में नहीं गए हैं तो जल्दी हम लोग यह थोड़ा सा माहल ठीक हो जाएगा हम लोग वैक्सीन लगा लेंगे इसके बाद हम लोग घुमना शूडू करेंगे बाकी मेरे पास और भी कंट्रीज की सोविनियर्स हैं पर आज मैं सारा नहीं दिखा सकते हैं तो बहुत लंबा टाइम हो जाएगा उसके लिए मैं बाद मे फिर कभी एक और व्लोग बनाऊंगी आई हो फ्रेंक्स आप लोग को मेरे आज का सोविनियर्स अच्छा लगा होगा तब तक के लिए गुद नाइट टेक कियर